नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग सैद्धांतिक प्रायिकता पर आधारित प्रश्नावली को देखें और यहाँ पे कुछ प्रश्न हल करें। तो पहला प्रश्न जो हमें यहाँ पे दिया गया है वो ये है कि अच्छी प्रकार से फिटी हुई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता निकाला जाता है। इसकी प्रायिकता परिकलित कीजिए कि यह पत्ता एक बादशाह होगा, एक चिड़ी का पत्ता होगा, एक लाल बेगम होगी, एक लाल बेगम नहीं होगी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर देने के लिए सबसे पहले आइए हम एक बार एक अच्छे से फिटी हुई गड्डी का जो समूह है यहाँ पे जो भी बटन है वो अच्छे से समझ लें। तो आप जानते हैं कि हमारे पास बावन पत्ते होते हैं और ये जो बावन पत्ते हैं वो पहले दो समूह में बटे हैं, जिसमें हमारे पास आधे पत्ते लाल होते हैं और आधे पत्ते काले होते हैं। इन लाल पत्तों में फिर से दो बराबर समूह बने हैं, पान के पत्तों के और ईंट के पत्तों के, और काले पत्तों के दो समूह बने हैं, हुकुम के पत्तों के और चिड़ी के पत्तों में। और चारों ही समूह में हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस और गुलाम, बेगम, बादशाह ये पत्ते होते हैं। तो आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि यहाँ पे हमसे क्या पूछा जा रहा है और पूछा जा रहा है पहले भाग में कि प्रायिकता क्या होगी एक बादशाह होने की। तो बादशाह को हम के से यहाँ पे लिख देते हैं और हम जो है यहाँ पे क्या इस्तेमाल करेंगे, तो सूत्र यही इस्तेमाल करेंगे कि किसी भी एक घटना के होने की प्रायिकता उसमें जितने भी अभिप्रयोगों की कुल संख्या है वो लिखें हम हर में। तो अगर हम यहाँ पे इस घटना की बात कर रहे हैं तो कुल अभिप्रयोगों की संख्या क्या है, बावन, क्योंकि आप अगर पत्ता निकाल रहे हैं एक फिटी हुई गट्टी में से तो कोई भी पत्ता आपके पास बाहर आ सकता है।
अभिप्रयोगों की संख्या जिनमें घटना घटित हुई तो बादशाह आपको कैसे कैसे मिल सकता है? या तो आपको लाल बादशाह मिल जाए, या फिर आपको ये वाला काला बादशाह मिल जाए, या फिर आपको चिड़ी का बादशाह मिल जाए, या फिर आपको ईट का बादशाह मिल जाए। इस प्रकार से आपके पास चार बादशाह हैं और हमारे पास जो इस बात का उत्तर है वो एक बटे तेरह आ जाएगा। तो प्रायिकता हमारे पास बादशाह आने की कितनी हो गई? एक बटे तेरह। मुझे आशा है कि आप इस बात को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। इस प्रश्न का जो सबसे ज़रूरी चरण है वो ये चरण है कि हम एक फिटी हुई गट्टी का जो भी हमारे पास बटन है वो अच्छे से समझें। इसके बाद दूसरे हमसे प्रश्न में पूछा गया कि एक चिड़ी के पत्ते आने का हमारे पास क्या प्रायिकता होगी। तो चिड़ी का पत्ता मैं जैसे यहाँ पे आपको बता भी रखा है कि वो कौन सा है, ये वाला पत्ता है जिसमें इस तरीके की जो तस्वीर है काली वो एक अंकित होती है। तो ये ऐसे कितने पत्ते हैं जिसमें चिड़ी का ये जो निशान है ये अंकित होगा? तो आप देख सकते हैं कि ये ऐसे तेरह पत्ते हैं। तो अगर हम तेरह बटे बावन करेंगे तो जो कि एक बटे चार आ जाएगा हमारे पास, तो ये चिड़ी के पत्ता होने की हमारे पास प्रायिकता होगी। अगर हम तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ें तो फिर से ध्यान रखिए कि हम जिस सैद्धांतिक यहाँ पे सूत्र का इस्तेमाल कर रहे हैं वो यही है, और हमसे तीसरे भाग में ये कहा गया है कि एक लाल बेगम होना। तो पहली बार तो हमें लाल पत्ता चाहिए और दूसरी बात हमें बेगम चाहिए। तो आइए पहले देखते हैं कि हमारे पास कैसे, कितने ऐसे पत्ते हैं जो कि लाल बेगम के हैं। तो आप देख सकते हैं कि एक लाल बेगम ये हो गई और दूसरी लाल बेगम हमारे पास पान की हो गई। तो ईट और पान की दो जो बेगम हैं वो लाल रंग की होंगी और कुल पत्ते फिर से बावन ही होंगे, तो इसलिए हमारे पास इसकी प्रायिकता एक बटे छब्बीस आ जाएगी। आइए चौथे प्रश्न की ओर बढ़े, चौथे भाग की ओर, और यहाँ पे कह रहे हैं कि एक लाल बेगम ना होना। तो यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं कि लाल बेगम ना होना। तो लाल बेगम ना होना लाल बेगम होने की एक पूरक घटना है और इसलिए लाल बेगम ना होने की प्रायिकता हम एक में से लाल बेगम होने की प्रायिकता को घटा करके निकाल सकते हैं। तो एक माइनस एक बटे छब्बीस अगर हम करेंगे तो यहाँ पे अगर हम एलसीएम ले लें तो ये 26 एलसीएम आ जाएगा, यहाँ पे ये 26 आ गया माइनस एक, तो हमारे पास 25 बटे छब्बीस जो है वो प्रायिकता आ जाएगी कि आप एक पत्ता कोई निकालें और वो लाल बेगम ना हो। तो इस प्रकार से हमने पहला प्रश्न जो है यहाँ पे वो हल कर लिया। दूसरा प्रश्न हमसे यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अगर दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाए तो क्या प्रायिकता है कि कम से कम एक चित प्राप्त होगा। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि अगर हम दो सिक्के उछालते हैं तो हमारे पास क्या-क्या हमारे पास जो उत्तर हैं वो आ सकते हैं या फिर अभिप्रयोगों के परिणाम आ सकते हैं। तो आइए हम इसको एक टेबल के रूप में लिख लेते हैं और आप जानते हैं कि हमारे पास यहाँ पे दो सिक्कों की बात की जा रही है। तो देखिए क्या हो सकता है हमारे पास परिणाम कि पहला सिक्का और दूसरा सिक्का। तो आप जानते हैं कि कोई भी एक सिक्का है तो उसमें हमारे पास या तो चित्त आ सकता है या पट आ सकता है। तो मान लीजिए आपके पास पहले वाले में जो है चित्त आया और दूसरे वाले में भी चित्त आ गया। फिर आपके पास पहले वाले में तो चित्त ही आया, दूसरे वाले में पट आ गया। दूसरे वाले में आपके पास जो है फिर से चित्त आ गया, परंतु इस बार पहले वाले में ही आपके पास पट आ गया था और पहले वाले में आपके पास फिर से पटी आया, दूसरे वाले में आपके पास चित्त आ गया। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ एक सरल तरीका है इस बात को लिखने का कि जैसे आपके पास यहाँ पे दो सिक्के हैं और आपके पास हर जो भी घटना है, जो भी प्रयोग किया जा रहा है, उसके दो परिणाम हैं। तो आपके पास कुल परिणाम कितने हो जाएँगे? दो की घात दो, जो कि चार। और उसको हम कैसे लिख सकते हैं? पहले सिक्के के लिए आप आधी बार लिख दीजिए एक परिणाम, आधी बार लिख दीजिए दूसरा परिणाम, और दूसरे सिक्के के लिए फिर एक और दूसरा, एक और दूसरा परिणाम इस तरह से लिखते चले जाएँ। तो हमारे पास कुल परिणाम जो है वो चार हो गए। तो यहाँ पे जो भी हम देख रहे हैं प्रायिकता, कम से कम कम से कम एक चित्त की, उसमें हमारे पास जो हर है वो कितना आ जाएगा? चार, क्योंकि अभिप्रयोगों की कुल संख्या जो है वो चार है। और पूछा जा रहा है कि कम से कम एक चित्त तो कम से कम एक चित्त देखिए आपको कहाँ का मिल रहा है। यहाँ पे तो दोनों चित्त हैं तो कम से कम एक मिल रहा है, यहाँ पे भी कम से कम एक मिल रहा है, यहाँ पे भी कम से कम एक मिल रहा है। तो तीन आपके पास ऐसे अभिप्रयोग मिले जो कि हमारी घटना के अनुकूल थे और इसलिए प्रायिकता तीन बटे चार हो गई। चलिए आइए एक और प्रश्न देखते हैं। प्रायिकता की सैद्धांतिक जो भी दृष्टिकोण है उस पर आधारित तो दो पासों को एक साथ फेंका जाता है। इसकी क्या प्रायिकता है कि दोनों पासों की संख्या का योग नौ हो, दस या दस से कम हो। तो यहाँ पे दो पासों को फेंके जाने की बात हो रही है और एक बार ये देखते हैं कि अगर हम दो पासों को एक साथ फेंकते हैं तो हमारे पास क्या-क्या जो परिणाम है वो हो सकते हैं। तो अगर मैं पहले पासे के लिए यहाँ पे इस तरह से लिख लूं और दूसरे पासे के लिए यहाँ पे लिख लूं, तो ये वाला जो है ये दूसरा पासा है और ये वाला जो है वो पहला पासा है। तो देखिए क्या हो सकता है कि आपको दोनों पासों में एक एक मिल जाए, एक पासे में दो, दूसरे पासे में एक, फिर इस तरह से मैंने यहाँ पे सारे परिणाम लिख लिए। अब पूछ रहे हैं कि ऐसे कितने आपके पास अभिप्रयोग होंगे या फिर प्रायिकता उन अभिप्रयोगों की जहां पे आपके पास जो योग है वो नौ हो।
तो योग नौ होने का प्रायिकता क्या है? तो आइए देखते हैं कि पहले कुल संख्या क्या है इन सारे अभिप्रयोगों की। तो आप गिन सकते हैं यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और छः को छः से गुना करेंगे तो छत्तीस आपके पास जो है वो कुल अभिप्रयोग जो है वो हो सकते हैं। और उनमें से हमें ये देखना है कि कितने ऐसे अभिप्रयोग हैं जिनमें जो दोनों संख्याएँ उनका योग नौ हो। तो आइए देखते हैं। तो आपको सबसे पहले अगर हम योग नौ की बात करें तो योग नौ आपको कब कब मिल सकता है? तो योग नौ आपको मिल सकता है या तो आपके पास देखिए एक और आठ हो तो एक और आठ तो हमारे पास पासे में होता ही नहीं है, तो ये नहीं हो सकता। फिर आपके पास दो और सात हो तो सात भी हमारे पास पासे में नहीं हो सकता, तो योग नहीं मिल सकता। इसके बाद आपके पास अगर तीन और छह हो तो आपको नौ मिल सकता है। और तीन और छह हमको कैसे कैसे मिल सकता है? तीन पहले पासे पे, छह दूसरे पासे पे और छह और तीन। इसके बाद चार और पांच और पांच और चार। इसके बाद अगर आप यहाँ पे पांच बढ़ाएंगे तो ये इसी प्रयोग की बात हो जाएगी, फिर छह करेंगे तो इसी प्रयोग की। तो कुल ऐसे चार अभिप्रयोग हैं जिनमें आपको योग नौ मिल सकता है, तो हमारे लिए प्रायिकता एक बटे नौ आ जाएगी। दूसरा हमारे पास जो भाग है उसमें यह पूछा गया है कि योग जो है वो दस या दस से कम हो, तो ये दस या दस से कम। तो इसको देखिए आप दो तरीके से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे पूरक घटना का प्रयोग करके करने वाली हूँ। तो दस से दस से दस या दस से कम जो एक घटना है उसकी पूरक घटना होगी एक घटना जिसमें दस से ज्यादा हो योग, और दस से ज्यादा योग देखिए हमें कैसे मिल सकता है। तो हम बस अभी ये देख के चल रहे हैं कि हमारे पास जो संख्याएं यहाँ पे हैं उन्हीं से हमें दस से ज्यादा योग कैसे मिल सकता है। तो दस से ज्यादा योग हमें कैसे मिल सकता है? तो अगर हम एक लेंगे तो हमें दस चाहिए, दो लेंगे तो हमें क्या चाहिए? नौ चाहिए। फिर अगर हम तीन लेंगे तो हमें आठ चाहिए कम से कम, मतलब जैसे आपके पास एक मान लीजिए एक पासे पे एक आ गया और आप दस से ज्यादा योग चाह रहे हैं तो दूसरे पासे पे कम से कम आपके पास दस आना चाहिए, मगर दस आ ही नहीं सकता। तो ये एक ऐसा प्रयोग है जो कि यहाँ पे नहीं हो सकता। फिर अगर हम एक पासे पे मान लेते हैं कि दो है, तो अगर हमें योग दस से ज्यादा चाहिए तो दूसरे पासे पे कम से कम नौ आना चाहिए, तो वो भी नहीं हो सकता क्योंकि नौ तो कोई हमारे पास परिणाम ही नहीं है। अगर हम ये मान लें कि पहले पासे पे हमें तीन मिला तो दस से ज्यादा योग के लिए कम से कम हमारे पास दूसरे पासे पे आठ आना चाहिए, और आठ भी कोई ऐसी संख्या नहीं है जो कि दूसरे पासे पे हो।
अगर हम पहले वाले पासे पे मान लें कि चार आया तो कम से कम दूसरे वाले पासे पे सात होना चाहिए तो वो भी प्रयोग यहाँ पे मुमकिन नहीं है। अगर हम मान लें कि पहले पासे पे हमारे पास पाँच है तो दूसरे पासे पे हमें छह मिले। तो ये एक ऐसा प्रयोग है जो कि यहाँ पे मुमकिन है। तो फिर एक पाँच और छह एक ऐसा प्रयोग है जहाँ पे हमें दस से ज़्यादा जो है वो योग मिलेगा। तो ये छह और पाँच के रूप में भी हो सकता है और फिर छह और छह। तो सिर्फ़ तीन ऐसे प्रयोग हैं हमारे पास, एक पाँच और छह, एक छह और पाँच और एक छह और छह, जहाँ पे हमें दस से ज़्यादा जो है वो आपको मिल जाए योग। तो दस से ज़्यादा की अगर हम प्रायिकता निकालें तो सिर्फ़ तीन ऐसे यहाँ पे परिणाम हैं और टोटल हमारे पास जो परिणाम है यहाँ पे वो है छत्तीस। तो तीन बटे छत्तीस जो कि एक बटे बारह हो जाएगा और फिर हमारे पास इसको हल करेंगे अगर हम तो ग्यारह बटे बारह आएगा। तो दस या दस से कम जो योग है वो आने की प्रायिकता ग्यारह बटे बारह है। मैं आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहती हूँ कि देखिए, ये मैंने जो यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है सारे प्रयोग, ये मैंने लिख लिए और बहुत आसानी से लिख लिए और आप जितने ज़्यादा ऐसे प्रश्नों का हल करेंगे, आपको उतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस आएगा इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व करने में। मैंने जो यहाँ पे क्वेश्चन लिए थे, वो तीन सबसे ज़रूरी जो प्रयोग हैं उन पे लिए थे। एक, दो सिक्के उछालने के प्रयोग पे। इसके बाद में एक लिया था मैंने दो पासे उछालने के प्रयोग में, जो हमने अभी यहाँ पे हल किया। और एक हमने लिया था जिसमें हमारे पास ताश की गड्डी का यहाँ पे प्रश्न था। तो मुझे आशा है मैंने यहाँ पे आपको जो भी बातें बताई आपको अच्छे से समझ आई होंगी।